इंतज़ार ख़त्म, क्योंकि भर्ती आ चुकी है और कहते हैं, अगर एक बार किसी अच्छी सरकारी नौकरी को अप्लाई कर दिया ना, अच्छे से तैयारी कर ली, लग गई तो यार जीवन सफल हो जाता है, आपका भी और आपकी फैमिली का भी। और ऐसी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है, जिसका इंतज़ार आपको था। मैंने बोला था कि भाई ये आएगी और इसी साल आएगी और जैसी अपडेट आती है मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की एक ऐसी भर्ती जिसमें ना तो मैथ्स आता है, जिसका ना तो Interview होता है, जिसमें पेपर भी सिर्फ एक होता है और उस बेसिस पर आपका सिलेक्शन होता है। अच्छी खासी सैलरी 50 से पचपन हज़ार रुपये महीने की सैलरी के साथ एक ऐसी अपॉर्चुनिटी जो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में क्लर्क की पोस्ट दिलाती है, उसका नाम है ssc stenographer. Staff selection commission अपना कैलेंडर जो भी आगामी वर्ष का होता है वो पहले ही उसे जारी कर देते हैं और उसमें डेट एक्चुएट बता देते हैं कि भाई उस हिसाब से हम यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो है नोटिफिकेशन आ चुका है। आज मैं बात कर रहा हूँ ssc stenographer की बम्पर भर्ती को लेकर, जो पूरी अपडेट्स आई है, नोटिफिकेशन आ चुका है, कब एग्ज़ाम है, क्या डेट है, क्या यहाँ पर फीस रहेगी, क्या सिलेबस रहेगा, कैसे आप इसे क्रैक कर सकते हो और क्या क्या यहाँ पे निगेटिव मार्किंग कितनी रहेगी और पैटर्न्स क्या रहेगा, सैलरी कितनी रहेगी, सब कुछ अपन डिस्कस करेंगे आज के अपनी इस वीडियो में। और जॉब का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों, आप देख सकते हो। अगर आप लेटेस्ट जॉब के बारे में इंफॉर्मेशन चाहते हो तो आपको बस एक काम कर लेना है, जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप मोर गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में अपडेट लेना चाहते हो तो हमारी website SBJ hub jobs पर ज़रूर से विजिट करें, क्योंकि यहाँ पे आपको सभी part time work from home, latest government job, internships, scholarships, सब अपडेट्स यहाँ मिल जाती है। और प्लस आप ऊपर देख सकते हो यहाँ पर कैटेगरी भी बनी हुई है, जिस पे आप टैप करोगे तो जिससे आपके वर्क यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी और भर भर के अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो जिन्हें जॉब की ज़रूरत है वो SBJ hub jobs पर ज़रूर से विजिट करें। तो आज की जिस जॉब की मैं बात करूँ उसका नोटिफिकेशन आ चुका है दोस्तों। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन ही दिखाता हूँ। भारत सरकार देख सकते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से जो भर्ती है जिसका इंतज़ार आप लोग कर रहे थे, जिसमें मैथ नहीं आता, जिसमें Interview भी नहीं होता, अब यार इससे आसान क्या ही होगा। सैलरी इतनी अच्छी, बस एक चीज़ चाहिए वो है टाइपिंग, और टाइपिंग भी आसान वाली नहीं, आसान तो है बट वो वाली नहीं जो आप जनरली देखते हैं, शॉर्ट हैंड टाइपिंग जिसे आशु लिपि कहते हैं। इसमें क्या होता है, आप किसी अधिकारी के अंडर में, उनके पीए हो या असिस्टेंट हो या टाइपिस्ट हो, अब उन्होंने कहा कि भाई ये ये लेटर लिख दो, वो आपके सामने पूरे लेटर की व्याख्यान करेंगे, आपको जो सुनना है कोटवर्ड में नोट करना है, जाके टाइप कर देना, इसको कहते हैं आशु लिपिक। तो यहाँ पे जो वैकेंसीज आई है वो स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी की वैकेंसीज आई है। एलिजिबिलिटी सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट है, ये चीज़ मैं आपको बता दूं जो एक अच्छी बात है। तो आप सभी लोग जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं सभी के सभी एलिजिबल हैं यहाँ पर। तो चलिए देखिए, ग्रेड सी और ग्रेड डी की यहाँ पर वैकेंसीज आई है। फॉर्म जो है इसके 26 जुलाई को स्टार्ट हो गए थे। और गाइज इसकी लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ ना यहाँ पर, तो आप देख सकते हो 17 अगस्त इसकी लास्ट डेट है। 17 अगस्त को रात 11 बजे तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट डेट मैंने आपको बता दी। पेमेंट्स की लास्ट डेट 18 अगस्त है। और आगे चलें तो जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होने वाला है वो होगा अक्टूबर या नवंबर में, उसके मिड में कभी भी हो सकता है, अक्टूबर लास्ट में हो सकता है, नवंबर फर्स्ट वीक में। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है ऑल ओवर द इंडिया के स्टूडेंट्स के लिए, जी अट्ठारह सौ तीन सौ नौ तीस तिरसठ। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इन्हें कॉल कर सकते हैं। तो ये इन्होंने बता दिया। अब और डिटेल्स पे चलते हैं हम आगे। देखिए अगर मैं डिटेल्स की बात करूं तो आज जैसे कि आपको पता है कि एसएससी की जितनी भर्ती होती है, सेंट्रल की भर्ती है, उसमें सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए फॉर्म फीस होती है। गर्ल्स के लिए कोई फीस नहीं होती, एग्जाम्प्ट होती है। एससी एसटी के लिए भी कोई फीस यहाँ पर नहीं होती। डेट मैंने आपको एक्यूरेट बता दी, आप उसके अकॉर्डिंग जाके अप्लाई कर सकते हैं। बस करेक्शन चार्ज 200 और 500 रहेगा। टोटल वैकेंसीज की बात करें यहाँ पर तो वैकेंसीज आई है 2006 भर्तियाँ all over the India, Kashmir से लेकर कन्याकुमारी तक। आप कहीं से भी हो इस भर्ती में अप्लाई जरूर करें। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर 18 से 27 साल एज कैटेगरी है ग्रुप डी के लिए और 18 से 30 साल एज कैटेगरी है ग्रुप सी के लिए। अब आपके मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि ये ग्रुप सी और ग्रुप डी क्या है। देखो दो पोस्ट के अलग अलग लेवल हैं, सैलरी डिफरेंस भी है और पोस्ट डिफरेंस भी है। अगर मैं ग्रेड सी की बात करूं तो ग्रेड सी और ग्रेड डी दोनों की एलिजिबिलिटी सेम है, बस थोड़ा डिफरेंस है। अगर आप ग्रेड सी की बात करें तो इसमें ट्वेल्थ पास आउट चाहिए, दोनों में ही ट्वेल्थ चाहिए वैसे तो, बट ग्रेड सी में आपको यहाँ पर क्या करना है, 40 मिनट की इंग्लिश की टाइपिंग और 55 मिनट हिंदी की टाइपिंग का टेस्ट आपको देना होगा, जो आफ्टर सीबीटी होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के बाद। और अगर आप ग्रुप डी में जाते हैं तो 50 मिनट आपका इंग्लिश और 65 मिनट आपका हिंदी का जो है यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होने वाला है। अब ये तो चलिए मैंने बता दिया, उससे पहले एक चीज़ जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है, एसएससी का रूल आया था, उन्होंने अपनी नई वेबसाइट बनाई थी जिसका नाम है S S C dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे जाकर सबसे पहले आपको O T R, O T R का मतलब होता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन, ये करना ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं करते हो तो भाई आपका जो है यहाँ पर फॉर्म भरा ही नहीं जाएगा। तो ये काम सबको करना है, जो लोग पहली बार एसएससी में अप्लाई कर रहे हैं उन्हें उन्हें बता देता हूँ, बाकी सब जानते होंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, पहला ही लिंक है ऑफिशियल लिंक। यहाँ पे जाके आपको रजिस्टर पे टैप करना है। यहाँ पे आप रजिस्टर पे जाओगे तो ये चार पांच स्टेप्स है, जैसे personal detail, password creation, additional detail, address वगैरह आता है उसमें, और डिक्लेरेशन जिसमें कंफर्मेशन आता है, और कंटिन्यू।
ठीक है ना। तो ये ऐसी चार पांच डिटेल्स है जो आपको यहाँ पर भरनी है, जैसे आधार है, आधार नंबर, पैन नंबर, ये सब डाल के आपका एक बार लाइफ टाइम रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिलेगी, ठीक है, यूज़र आईडी, पासवर्ड, उसके बेस पर आपकी एसएससी की कोई भी भर्ती आ रही है तो आप उसे डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। तो ये काम तो आज ही कर लेना, इसमें देर मत करना, ठीक है जी। अब आगे सारी बात, अब बात करते हैं इनके सिलेबस की। तो मैंने आपको बता दिया कितनी वैकेंसी है, क्या डेट है, क्या एज है, क्या फीस है। अब बात करते हैं यहाँ पर सिलेबस की। तो एग्ज़ाम होगा नवंबर दिसंबर के आसपास। यहाँ पर जो आपका सिलेबस रहने वाला है, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग, रीजनिंग के 50 क्वेश्चंस आएंगे 50 घंटे के, सॉरी 50 क्वेश्चन 50 नंबर के लिए। जनरल अवेयरनेस जिसमें आपका थोड़ा बहुत हिस्ट्री, ज्योग्राफी और जनरल क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें जनरल साइंस भी इंक्लूड होता है। 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के लिए। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन और लैंग्वेज 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स के लिए। तो इस एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए पकड़ क्या चाहिए? इंग्लिश में पकड़ चाहिए। इंग्लिश अगर आपकी अच्छी है, कॉम्प्रिहेंसिव आपका अच्छा है, सब्जेक्ट आपका लैंग्वेज आपकी अच्छी है, तो आप अच्छे से क्रैक कर लोगे इस एग्ज़ाम को। मैथ्स यहाँ पर नहीं है, जिन लोगों का मैथ्स वीक होता है प्रोबेबली उनकी जो है इंग्लिश अच्छी होती है, तो ये प्लस पॉइंट आपको यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। अब इसके अलावा मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि यहाँ पर 200 मार्क्स के 200 क्वेश्चन है, 2 घंटे 40 मिनट का पेपर होने वाला है, ठीक है। और इसमें निगेटिव मार्किंग 1/4 रहेगी, 4 क्वेश्चन गलत होने पर एक नंबर आपका कट हो जाएगा। जब आप इसमें क्वालिफाई कर लेंगे, ठीक है, आपने इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आएगा पेपर, तो घबराने की कोई बात नहीं, जैसे मैं आप चाहो वैसे कर सकते हो। सिलेबस वगैरह सब मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं, जैसे ही आप यहाँ पर रिटर्न क्लियर करोगे तो यहाँ पे आपको जो है स्किल टेस्ट देना होगा। उसमें क्या रहेगा दोस्तों, यहाँ पे जैसे ग्रुप डी की बात करें तो इंग्लिश का टेस्ट होगा, 50 मिनट का टाइम मिलेगा और टाइम ड्यूरेशन आपका ये रहेगा, ठीक है। और डी के लिए हिंदी में 65, और ये मैंने आपको बता दिया। इतने टाइम के लिए आपको टाइपिंग का टेस्ट दिया जाएगा, जितनी अच्छी टाइपिंग आप यहाँ पे करके दिखा दोगे, है ना, तो उस हिसाब से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो अगर आपकी टाइपिंग कोई एक्यूरेसी स्पीड नहीं है, स्टेनोग्राफी आपको नहीं आती, तो अपने शहर में ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी स्टार्ट कर दे सीखना। 2 महीने में अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाती है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये सबसे बढ़िया बात है। तो ये तो हो गया इनका सिलेबस। अब आप अगर तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। कोशिश करो इंग्लिश आपकी बेटर हो जाए कैसे भी करके, जिसके लिए अरिहंत की बेस्ट बुक आती है, दिशा की आती है, अड्डा 247 की आती है और महिंद्रा की भी आती है। सबसे अच्छी बात क्या है कि इलेवेंथ ट्वेल्थ, टेंथ और ट्वेल्थ की जो इंग्लिश ग्रामर की बुक है वो अच्छे से कर लोगे ना, उसका रिवीजन अच्छे से कर लोगे तो आपका बहुत काम बन जाएगा। बाकी प्रैक्टिस टेस्ट वगैरह आप ले सकते हैं एग्ज़ाम से एक महीना पहले, अभी ज़रूरत नहीं है।
अब बात करते हैं एट लास्ट सैलरी की। सैलरी कितनी है तो वो मैं आपको गूगल से ही दिखा देता हूँ। ये लीजिए आप सैलरी देखो दोस्तों, ग्रुप जो ग्रेड सी है ना उसकी सैलरी चौंतीस हज़ार आठ सौ है, ठीक है। और ग्रेड डी की सैलरी यहाँ पर आप देखते हो बीस हज़ार दो सौ है। और ये मैं बता रहा हूँ, मतलब ये पुराना डाटा है भाई, अगर लेटेस्ट डाटा की बात करेंगे ना अपन तो सैलरी इक्यावन हज़ार तक जाती है। ये बात मैं आपको खुद दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो ये सबसे बड़ी बात है भाई, सैलरी काफ़ी अच्छी रहती है। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है, प्रोग्रेस काफ़ी अच्छी है, जितने भी सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ पर आपकी जॉब रहेगी। स्टेनोग्राफी सिटिंग जॉब है, ट्राई कर सकते हो बिना मैथ वाली वैकेंसीज, लिंक डिस्क्रिप्शन में।